नमस्कार, मैं हर्ष रॉय। हम लोगों को बिजली बिल की आवश्यकता पड़ती ही है। वास्तविक तौर पे जो मीटर रीडर होते हैं उनकी ओर से जो बिजली बिल हमें प्रोवाइड किया जाता है वहाँ पे सारा डिटेल को मेंशन नहीं किया जाता है, लेकिन वास्तविक में जो एक ओरिजिनल बिजली बिल है वहाँ पे आपसे जुड़ी बहुत सारी डिटेल्स उपलब्ध होती है, आपकी बहुत सारी पर्सनल डिटेल, आपकी एड्रेस। वैसे ये जो बिजली बिल है हमारी मदद बहुत जगह कर सकती है। ये एड्रेस प्रूफ के तौर पर काम आ सकती है और भी तरह तरह के जगहों पर विभिन्न विभिन्न कार्य के लिए काम आ सकती है। ऐसे में आइए मैं आपको बताता हूँ कि आप ऑनलाइन कैसे डाउनलोड कर सकते हैं अपने बिजली बिल को, या फिर आप कैसे पे कर सकते हैं अपने बिजली बिल को, क्योंकि ये आपके बहुत जगह पे बहुत काम आएगा।
मित्रों, जैसा कि आपको मालूम है, भारत के अंतर्गत बहुत सारे स्टेट्स हैं और हर एक स्टेट्स के अलग इलेक्ट्रिसिटी बोर्ड हैं। आप जिस भी स्टेट से हैं वहाँ पे आपका जो भी इलेक्ट्रिसिटी बोर्ड है उसके आप ऑफिशियल ऐप को डाउनलोड कर लें प्ले स्टोर के माध्यम से, या फिर आप उसके ऑफिशियल वेबसाइट पे चले जाएं। जैसा कि मालूम है आपको, उत्तराखंड में उत्तराखंड पावर कॉरपोरेशन लिमिटेड है, उत्तर प्रदेश में उत्तर प्रदेश पावर कॉरपोरेशन लिमिटेड है, झारखंड में झारखंड बिजली वितरण निगम लिमिटेड है। उसी प्रकार बिहार के अंतर्गत भी दो है, एक N B P D C L, S B P D C L, South Bihar power distribution company limited, North Bihar power distribution company limited. आइए मैं आपको सबसे पहले बिहार के बारे में बता देता हूं। आप इसके ऐप को प्ले स्टोर के माध्यम से डाउनलोड कर सकते हैं या फिर वेबसाइट पर भी जा सकते हैं। देखिए यहाँ पे आपको चार ऑप्शन देखने को मिल रहा है, instant bill payment, bill details and bill payments, FAQs और कॉन्टैक्ट। अगर आप इनसे जुड़ना चाहते हैं, कॉन्टैक्ट करना चाहते हैं, तो आप कॉन्टैक्ट के बटन को टैप करके यहाँ पे जो कॉन्टैक्ट का डिटेल है उस पर फ़ोन कर सकते हैं, या फिर आप इनका जो एड्रेस है वहाँ पे जाके इनसे मिल सकते हैं, कांटेक्ट कर सकते हैं। इसके अलावा देखिए आपको यहाँ पे दो और ऑप्शन देखने को मिल रहा है, इंस्टेंट बिल पेमेंट का और bill details and bill payments का। अब यहाँ पे अगर आप बिजली बिल को डाउनलोड करना चाह रहे हैं ऑनलाइन या फिर बिजली बिल पे करना चाह रहे हैं तो bill details and bill payments को टैप करें। जैसे ही टैप कीजिएगा तो आपको यहाँ पे नीचे एक ऐड न्यू का ऑप्शन देखने को मिल रहा है। यहाँ पे आप कस्टमर आईडी को ऐड कर सकते हैं। सबसे पहले आप ऐड न्यू को टैप कीजिए। जैसे ही टैप कीजिएगा तो यहाँ पे आपसे आपका कंज्यूमर नंबर मांगा जाएगा। ये आपका जो सीए नंबर है ये आपको इजीली मिल जाएगा आपके जो बिजली बिल मीटर रीडर की ओर से दिया गया है उस पर, या फिर आपके मीटर पे काफ़ी हद तक ये लिखा ही होगा। वहाँ पे से आप इसको टैप करके वेरीफाई कर ले। वेरीफाई करने के बाद यहाँ पे आपका ये ऐड हो जाएगा। जैसे ही ऐड होता है तो एग्जांपल के तौर पे मैं खोल के दिखाता हूँ एक को। जैसे ही आप इसे टैप कीजिएगा तो थोड़ा देर लोडिंग होगा, फिर इजीली ओपन हो जाएगा। जैसे ही ये ओपन होगा तो यहाँ पे आपके बिजली बिल यानी कि इलेक्ट्रिसिटी बिल से रिलेटेड सारी जानकारी उपलब्ध हो गई। यहाँ पे से आप कंफर्म कर सकते हैं यही है आपका। अगर यही है तो यहाँ पे पे बिल के ऑप्शन को टैप करके आप यहाँ से पे भी कर सकते हैं। इसके अलावा यहाँ पे व्यू एंड डाउनलोड का ऑप्शन है, एक व्यू डाउनलोड बिल का ऑप्शन है। ये जो व्यू और डाउनलोड का ऑप्शन है इसे टैप कीजिएगा तो आपने जो लास्ट में पे किया है यानी कि जो रिसेंटली बिल पे किया है उसका आपको रिसिप्ट देखने को मिलेगा। अगर आप बिजली बिल को डाउनलोड करना चाहते हैं तो व्यू और डाउनलोड बिल को आप टैप करें।
जैसे ही आप इसको टैप कीजिएगा तो कुछ देर के बाद आपको यहाँ पर डाउनलोड बिल का जो ऑप्शन देखने को मिला, इसे एक बार आप टैप कर दीजिए। जैसे ही टैप कीजिएगा कुछ सेकंड लोडिंग लेगा और कुछ सेकंड लोडिंग होने के बाद यहाँ पे जो आपका बिल है वो ऑटोमेटिकली डाउनलोड होना आरंभ हो जाएगा। जैसे ही ये फुल रूपेन फुल डाउनलोड हो जाएगा, ईजिली यहाँ पे आपके सामने ये आ जाएगा। जैसा कि देखिए डाउनलोड हो गया। अब इसे आप खोल के देख सकते हैं। मैं इसे एक बार खोल के आपको दिखा देता हूँ। जैसे ही मैं इसे ओपन करूँगा तो देखिए सारी डिटेल्स यहाँ पे ईजिली अवेलेबल हो जाएगी। यहाँ पे आपका एड्रेस है, आपसे जुड़ा बहुत सारा डेटा, यानी कि आपका आप बहुत सारे डिटेल्स आपसे जुड़ी यहाँ पे उपलब्ध हैं। यहाँ पे आपके बीते महीने में कितना यूज़ किया था, उसके पहले कितना यूज़ किया था, सारा चीज़ यहाँ पे उपलब्ध है और बहुत सारी डिटेल्स उपलब्ध है जिसका प्रयोग आप बहुत सारी जगह पे कर सकते हैं। आप चाहें तो इसका प्रिंट कर सकते हैं और प्रिंट करके एक फिजिकल कॉपी निकाल सकते हैं।
मुझे उम्मीद है आपको समझ में आ गया होगा कि आखिर आप किस प्रकार से अपने बिजली बिल को डाउनलोड कर सकते हैं या फिर पे कर सकते हैं ऑनलाइन। इसी प्रकार के वीडियो देखने के लिए आप इस वीडियो को लाइक कर सकते हैं, इस वीडियो को शेयर कर सकते हैं, आप चैनल को सब्सक्राइब भी कर सकते हैं अगर पसंद आया तो। मिलते हैं आपसे एक नए वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।